हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल prithak classes में। इस क्लास में हम बात करेंगे आज का जो पेपर यानी कि तेरह जुलाई दो हज़ार इक्कीस का जो एयरफोर्स का पेपर आया है उसमें मैथ के क्वेश्चन कौन कौन से पूछे गए थे। तो ये क्वेश्चन हमें भेजे कुछ बच्चों ने, तो उसी उन्हीं के अनुसार मैं आपको ये यहाँ पे सोल्व करवाऊंगा। तो पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। पहला है y बराबर साइन लॉग एक्स, और इसमें आपको पूछा था कि x square d two y d x two plus x d y d x इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो इसमें आपको दो बार अवकलन करना था। इसके लिए आपको देखिए y का अवकलन तो वाई वन बराबर साइन का अवकलन कोस एक्स, एक्स की जगह लॉग एक्स, तो ये कोस लॉग एक्स। अब लॉग एक्स का हम अलग से अवकलन करेंगे तो ये एक बटे एक्स हो जाएगा। एक्स को आपको इसे गुणा करना तो ये एक्स वाई वन बराबर कोस लॉग एक्स। अब हम इसका दोबारा से अवकलन करते हैं तो हम क्या करते हैं, पहले x का अवकलन करते हैं तो x का एक और वाई वन का वाई वन प्लस, अब x को स्थिर रखते हैं, y का अवकलन हो जाएगा ये वाई टू, y का एक और d two y by d x two आ गया। कोस का अवकलन माइनस साइन एक्स, x की जगह है लॉग एक्स और लॉग एक्स का अलग से अवकलन करने पर एक बटे एक्स। एक्स को आपको इस बराबर वाली टर्म से गुणा कर देना है तो ये x y one plus x square y two बराबर माइनस साइन लॉग एक्स। अब देखिए माइनस साइन लॉग एक्स है वो हमें क्वेश्चन में y के बराबर दिया गया है, तो ये होगा x y one plus x two y two बराबर माइनस वाई। तो ये जो आपका आंसर होगा वो होगा माइनस वाई। तो ये था आपका आज की पहली शिफ्ट में पूछे जाने वाला पहला क्वेश्चन। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या था। दूसरा क्वेश्चन है टेन बीस प्लस टेन पच्चीस प्लस टेन बीस टेन पच्चीस। तो दोस्तों ये एक सीधा फॉर्मूला बनता है। ये फॉर्मूला है टेन बीस प्लस पच्चीस, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो टेन बीस प्लस पच्चीस ये हो गया टेन पैंतालीस, तो इसकी वैल्यू आएगी एक। और इसके आगे का क्वेश्चन था, आपको इसमें समाकलन पूछा गया था एक minus cos x cosec square x d x का। तो एक निश्चित समाकलन का क्वेश्चन है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, कोसेक स्क्वायर एक्स को इसे गुणा करना है, तो ये हो जाएगा cosec square x minus cosec square x. अब कोसेक स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, एक बट्टे साइन स्क्वायर एक्स, तो ये हो जाएगा कोस एक्स बट्टे साइन एक्स गुणा साइन एक्स और ये डी एक्स।
अब ये कोसेक स्क्वायर एक्स है माइनस कोस एक्स बटे साइन एक्स होता है कोट एक्स, तो ये कोट एक्स और साइन एक्स होता है कोसेक एक्स, एक बटे साइन एक्स कोसेक एक्स। अब हम ये कोष्टक है वो खोल लेंगे तो ये होगा cosec square x d x minus cot x cosec x d x. अब देखिए जो कोसेक स्क्वायर एक्स का समाकलन होता है वो फॉर्मूला है सीधा माइनस कोट एक्स और ये माइनस का चिन्ह है, और कोट एक्स कोसेक एक्स का समाकलन होता है माइनस कोसेक एक्स, तो माइनस और माइनस प्लस और ये आ गया कोसेक एक्स प्लस सी। तो ये आपका निश्चित समाकलन का क्वेश्चन था। तो ये क्वेश्चन सोल्व हमने कर लिया है। अब देखते हैं इसके आगे का क्वेश्चन। तो आगे का क्वेश्चन है जो कि हमें बच्चों ने भेजा है वो है एफ एक्स बराबर दो एक्स आपको दिया गया है और जो एफ है वो एन से एन में परिभाषित है, एन से एन में परिभाषित है। तो इसमें आपको फलन पूछा गया था कि ये किस प्रकार का फलन है। तो यदि आपको ऐसा क्वेश्चन मिल जाए तो आपको करना क्या है, आपको ये दो डोमेन बना लेने हैं और इनमें देखिए यदि हम लिखे एक दो तीन चार पाँच छः और ऐसे एन तक चलता जाएगा, इसी में एक दो तीन चार पाँच छः और ये भी आगे एन तक चलता जाएगा। अब एफ एक्स को हम क्या करते हैं, वाई मान लेते हैं तो वाई बराबर दो एक्स। अब देखिए यदि हम एक्स की जगह एक रखेंगे तो वाई की वैल्यू आएगी दो, ठीक है, और यदि x की जगह दो रखेंगे तो y की वैल्यू चार, और यदि x की वैल्यू है वो हम तीन रखेंगे तो y की वैल्यू छः। तो यहाँ पे देखिए ये जो सम संख्या के पद है वो तो इसमें आ रहे हैं, लेकिन विषम संख्या के पद है वो इसमें नहीं आ रहे हैं। तो ये कौन सा फलन है, गुणन फलन है, ये गुणन फलन है और ये एक एक ही फलन भी इसे हम कह सकते हैं, एक एक ही फलन। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर चार जो कि आज की फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था। देखते हैं इसके आगे का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है वो है निश्चित समाकलन का, लिमिट दी गई है जीरो से लेकर पाई बाई फोर और ये दिया गया है टेन एक्स बटे cos square x d x. तो इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है, कोस स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटा कोस स्क्वायर एक्स है तो इसको हम लिख सकते हैं सेक स्क्वायर एक्स। लिमिट है जीरो से लेकर पाई बाई फोर और ये टेन एक्स Sec square x. अब आपको करना क्या है, टेन एक्स बराबर टी मान लेना है, तो sec square x d x बराबर डिप्टी, ये वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे। तो ये जीरो से लेकर पाई बाई फोर तक वैल्यू है, और टेन एक्स की टेन एक्स है वो हमने यहाँ पे टी मान लिया और sec square x d x है वो डिप्टी हो गया। अब देखिए इसका फॉर्मूला होता है एक्स की घात एन बराबर एक्स की घात एन प्लस एक बटे एन प्लस एक। तो यहाँ पे एक्स टी की घात है वो है एक, तो ये हो जाएगा टी की घात दो बटे दो, और जो लिमिट लगेगी वो टी के लिए है, और लिमिट दी गई है जीरो से लेकर पाई बाई फोर। तो पहले लिखेंगे हम ये पाई बाई फोर इसका स्क्वायर, सॉरी टी की वैल्यू हमने यहाँ पे नहीं रखी, टी की वैल्यू है वो है टेन एक्स, तो ये टेन एक्स और इसकी जो लिमिट है वो जीरो से लेकर पाई बाई फोर बट्टे दो। अब जो टेन पैंतालीस का मान है, पहले हम लिमिट रखेंगे पाई बाई फोर, तो टेन पैंतालीस है वो तो एक बटे दो हो गया, और टेन जीरो का मान है वो डिफाइन नहीं होता तो ये आगे जीरो रहेगा। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने पर है वो वैल्यू आई एक बटे दो। अब देखते हैं इसके आगे का क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन नंबर पाँच तक हमने सोल्व कर लिया अभी तक पांच क्वेश्चन। आगे का क्वेश्चन था कि यदि x d y minus y d x minus y d x बराबर जीरो है तो ये किस प्रकार का समीकरण है, किस प्रकार का समीकरण इसको सोल्व करने पर हमें प्राप्त होगा। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको करना क्या है, x dy इधर रख लेता हूं मैं और y D x, ठीक है। अब dy का y का भाग dy में दे दूंगा तो y dy बटे y और dx बटे x। अब इनका हमें समाकलन करना है, तो जब हम y का समाकलन करेंगे तो y का समाकलन करने पर क्या प्राप्त होगा, y की इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो y की घात है माइनस एक, तो इसका समाकलन करने पर आएगा, सॉरी यह है एक बट्टे y, तो इसका समाकलन करने पर log y बराबर log x और आगे log c, तो ये log की टर्म में बन गया। अब हमको करना क्या है, ये log y minus log x बराबर log c। मैंने x log x का यहाँ पे पक्षांतरण कर लिया। अब ये देखिए log m minus log n का फॉर्मूला होता है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं log m n, तो ये हो जाएगा log y बट्टे x बराबर log c। Log से log cancel out हो गया, तो ये आया y x बराबर c और ये y बराबर x c। तो y बराबर x c है वो होता है स्पर्श रेखा का समीकरण, ये सरल रेखा का समीकरण। तो ये क्वेश्चन नंबर छह भी हमारा सोल्व होता है। अब देखते हैं इसके आगे का क्वेश्चन क्या था।
आपको इस पेपर में पाँच या चार क्वेश्चन है वो आपको दिमाग घुमाने वाले मिलेंगे और बाकी के जो क्वेश्चन है वो उतने हार्ड नहीं है। अगला क्वेश्चन है एक दो तीन चार अंकों की सहायता से अंकों की सहायता से चार अंकों की चार अंकों की कितनी संख्याएं बनाई जा सकती है, कितनी संख्याएं बनाई जा सकती है जब पुनरावृत्ति न हो, जब पुनरावृत्ति न हो। इसमें पुनरावृत्ति नहीं है तो हमें संख्या दी गई है एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। तो इसके लिए आपको बॉक्स मेथड है वो अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे कि चार अंकों की संख्या है तो इस चार अंकों की संख्या के लिए हमने यहाँ पे चार बॉक्स बना लिए। अब आपको करना क्या है, इसमें हम चार लिख सकते हैं, तो चार तो ये एक तो फिक्स हो गया, तो इसके बाद में तीन और इसके बाद में दो और इसके बाद में एक, इनको आपको गुणा करना है तो आएगा चौबीस। ठीक है, तो ये आपका उत्तर हुआ। सात क्वेश्चन तक अब तक हमने सोल्व कर चुक कर लिए हैं। देखते हैं इसके आगे के क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ था limit x tends to zero one minus cos x बटे अंडर रूट एक्स प्लस एक माइनस एक। तो इसको आप इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इसमें अवकलन करना है। Limit x tends to zero cos x का अवकलन माइनस साइन एक्स, तो ये साइन एक्स माइनस यहाँ पे पहले से है, ए का जीरो हो गया, और under root x plus a का क्या होता है, एक्स प्लस ए की घात एक बट्टे दो, तो ये हो जाएगा एक बट्टे दो एक बट्टे under root x plus one. तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा एक बटे दो अंडर रूट एक्स प्लस एक और एक माइनस एक का जीरो हो गया। अब हमें क्या करना है, एक्स की जगह जीरो रखना है, तो ये साइन जीरो बटे एक बटे दो अंडर रूट जीरो प्लस एक। अब साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है तो ये पूरा ही जीरो हो गया। तो ये भी आसान सा क्वेश्चन था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ है। आपको वेक्टर दिया गया था, एक वेक्टर ए सदिश है वो दिया गया तीन i cap minus sorry plus j cap minus दो k cap i cap plus lambda j cap minus तीन के कैप, ये है बी सदिश। तो यदि ये दोनों सदिश है वो परस्पर लंबवत है, ये दोनों क्या है, परस्पर लंबवत है, तो लेमडा का मान क्या है, तो लेमडा बराबर क्या, तो ऐसे इसके लिए शर्त होती है कि ए डॉट बी बराबर जीरो, तो तीन i cap plus j cap minus दो k cap dot i cap plus lambda j cap minus तीन के कैप बराबर जीरो। अब आई वाले को आई से गुणा करना है, जे कैप वाले को जे कैप जे कैप से और के कैप वाले को के कैप से। तो देखिए तीन और एक को गुणा करने पर एक, सॉरी तीन और एक और लेमडा को गुणा करने पर लेमडा और माइनस दो और माइनस तीन को गुणा करने पर प्लस छः बराबर जीरो। तो लेमडा बराबर आ जाएगा छः और तीन को जोड़ने पर नौ और प्लस का नौ का पक्षांतरण करने पर माइनस नौ। तो ये आपका क्वेश्चन था वेक्टर वाले टॉपिक से। तो हमने क्वेश्चन नंबर नौ तक सोल्व कर लिए। अब अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपको ए एन बराबर दो एन माइनस एक दिया गया था और एस एन बराबर पूछा गया था। तो इसके लिए आपको करना क्या है, एन की जगह आपको एक रखना है। तो ए एक बराबर दो गुणा एक माइनस एक, तो ये हो जाएगा दो माइनस एक, तो ए की वैल्यू आई एक। यदि ए टू रखेंगे दो गुणा दो माइनस एक, तो ये चार माइनस एक तीन। अब इसे हमें क्या मिलेगा, A two minus A one क्या होता है डी, तो डी की वैल्यू आएगी डी बराबर तीन माइनस एक बराबर दो। हमें ज्ञात करना है एस एन, तो एस एन का फॉर्मूला होता है एस एन बराबर एन बटे दो, दो गुणा ए, ए की वैल्यू क्या है एक, तो ये दो ही रहेगा, प्लस एन माइनस एक और डी, डी की वैल्यू क्या है दो। हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आएगा एस एन बराबर एन बटे दो गुणा दो प्लस एन स्क्वायर दो गुणा दो माइनस दो एन दो। अब देखिए दो से दो कैंसिल आउट हो गया और इस दो से दो भी कैंसिल आउट हो गया और दो से दो भी कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास बचा n plus n square minus n, तो एन से एन कैंसिल आउट हो गया और इसका आंसर आया एन स्क्वायर। अब देखिए एक अंतिम क्वेश्चन है, वो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि आपको पिचहत्तर डिग्री को रेडियन में बदलना था। एकदम लल्लू सा क्वेश्चन है। पिचहत्तर डिग्री को आपको रेडियन में बदलना था, तो रेडियन रेडियन में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, एक सौ सॉरी पाई बटे एक सौ अस्सी से गुणा कर देते हैं, तो इसको कैंसिल आउट करने पर आएगा पाँच पाई बटे बारह। तो दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट में जितने क्वेश्चन हमें मैथ को प्राप्त हुए वो मैंने आपको यहाँ पे सोल्व करवा दिए। अब हम मिलते हैं अपनी अगली क्लास में अगले शिफ्ट के कुछ क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you.